नमस्कार दोस्तों, Dharmis Kitchen में आपका स्वागत है। आज हम paneer पॉकेट बनाने वाले हैं और इसे हम healthy तरीके से बनाएंगे, क्योंकि इसे हम ना फ्राई करेंगे और ना मैदा का यूज़ करेंगे। तो आज के जो हमारे paneer पॉकेट है वो बहुत ही healthy बनने वाले हैं और ये बनाने में बहुत ही आसान है और बच्चे और बड़े सबको पसंद आएंगे। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं बनाना paneer pocket recipe.
Healthy paneer pocket बनाने के लिए सबसे पहले हम स्टफिंग बना करके तैयार करेंगे। तो इसके लिए मैंने यहाँ पर 200 ग्राम paneer को कद्दूकस कर लिया है। आप चाहे तो हाथ से क्रम्बल भी कर सकते हो। अब उसी के साथ हम एक बारीक कटा हुआ शिमला मिर्च और एक कद्दूकस किया हुआ गाजर भी ऐड करेंगे। आप चाहे तो इसमें बारीक कटे हुए प्याज के टुकड़े भी ऐड कर सकते हो। अब मैंने यहाँ पर एक टीस्पून रेडीमेड वाला नूडल्स मसाला ऐड किया है और ये जैन मसाला है। अब डेढ़ टीस्पून काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर ऐड करेंगे, एक टीस्पून ओरेगेनो और डेढ़ टीस्पून चाट मसाला ऐड करेंगे, एक टीस्पून चिली फ्लेक्स भी ऐड करेंगे, एक टीस्पून रेड चिली सॉस और एक टीस्पून मेयोनीज ऐड करेंगे और स्वादानुसार नमक भी डाल देंगे। अब इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिला लेंगे। आप चाहे तो इसमें पिज़्ज़ा सॉस भी ऐड कर सकते हो या फिर टमाटो केचप भी ऐड कर सकते हो या फिर बिना किसी सॉस आप ये स्टफिंग बना सकते हो। तो यहाँ पर हमारा स्टफिंग रेडी है। तो स्टफिंग में इस तरह से बाइंडिंग आनी चाहिए। तो इसे हम थोड़ी देर साइड में रखेंगे और तब तक हम आटा लगा करके तैयार करेंगे। तो मिक्सिंग बोल में एक कप गेहूं का आटा लेंगे। आटा हमें वही लेना है जिसकी हम चपाती बनाते हैं। उसी के साथ एक टेबलस्पून बारीक वाली सूजी भी ऐड करेंगे, आधी टीस्पून चिली फ्लेक्स, आधी टीस्पून ओरेगेनो और स्वादानुसार नमक भी ऐड करेंगे। अब दो टेबलस्पून घी भी ऐड करेंगे और अच्छे से मिला लेंगे। तो सभी चीज़ों को मिलाने के बाद यहाँ पर घी थोड़ा सा कम लग रहा है तो आधा टेबलस्पून घी और ऐड करेंगे और अच्छे से मिला लेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि अब आटे में बाइंडिंग आ गई है, तो इतना घी हमें ऐड करना होगा। अब थोड़ा-थोड़ा करके पानी ऐड करते जाएंगे और ना ज़्यादा नर्म ना ज़्यादा सख्त ऐसा आटा लगा करके तैयार करेंगे। मैंने यहाँ गेहूं का आटा लिया है, आप चाहे तो मैदा भी ले सकते हो या फिर आधा मैदा और आधा गेहूं का आटा भी ले सकते हो। और जिस तरह से हम पराठे का आटा लगाते हैं वैसे ही हमें यहाँ पर आटा लगाना होगा, वैसा ही आटा हमें यहाँ पर लगाना होगा। तो यहाँ पर हमारा डो रेडी है, तो हमें इसे रेस्ट देने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। तो डो लगाने के बाद तुरंत हम इस तरह से लुइया तोड़ लेंगे और हथेली के बीच में घुमाते हुए पेड़े बना लेंगे। अब इसे बिना आटे लगाए बेल लेंगे और इसे हम रोटी की तरह ही पतला रखेंगे। तो यहाँ हमने रोटी को बेल लिया है। अब इसे हम रेक्टेंगल शेप में कट करेंगे और हमने जो स्टफिंग बनाया था वो एक टेबलस्पून जितना रखेंगे और सभी साइड में पानी स्प्रेड करेंगे। और मैं जिस तरह से दिखा रही हूँ, उसी तरह से हम इसे फोल्ड करेंगे। तो सभी साइड को हम अच्छे से चिपका देंगे। वैसे भी हम इसे फ्राई करने वाले हैं नहीं तो खुलने का कोई चांस नहीं है। तो अगर कहीं पे खुला भी रह गया तो कोई टेंशन नहीं है। अब फोर्क से हम इस तरह से प्रेस करेंगे ताकि सभी साइड्स अच्छे से सील हो जाए। तो यहाँ पर हमारा paneer पॉकेट रेडी है। इसी तरह से हम सभी पॉकेट बना लेंगे। तो आज हम paneer पॉकेट को एयर फ्राई करने वाले हैं। तो इसके लिए मैंने यहाँ पर ओडी इकोबेक नॉन स्टिक लाइनर्स लिए हैं और इसका हम स्टीमर में भी यूज़ कर सकते हैं, माइक्रोवेव ओवन और एयर फ्रायर में भी इसका यूज़ कर सकते हैं। और ये हेज़ल फ्री और कन्वीनियंट है और ये इको फ्रेंडली है क्योंकि इसमें कोई भी हार्मफुल केमिकल या मेटल नहीं है, तो हम इसका बिना टेंशन यूज़ कर सकते हैं। तो लाइनर्स को हम ट्रे में अरेंज करेंगे जिससे हमारा ट्रे भी गंदा नहीं होगा और अवन भी गंदा नहीं होगा। तो इस तरह से ये हमारे लिए बहुत ही यूज़फुल है। लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी है, आप चाहे तो आसानी से ऑनलाइन ऑर्डर भी कर सकते हो। तो मैंने यहाँ पर सभी paneer पॉकेट को ट्रे में अरेंज कर लिया है। तो हमने जितना मेज़रमेंट लेकर डो और स्टफिंग बनाया है उसमें से चौदह paneer पॉकेट बनाए जा सकते हैं। अब इसे हम 170 डिग्री प्रीहीटेड एयर फ्रायर में 20 मिनट के लिए बेक करेंगे। आप चाहे तो इसे ओटीजी में भी बेक कर सकते हो और टेम्परेचर समान ही रहेगा। अब 10 मिनट के बाद हम paneer पॉकेट को पलट देंगे ताकि ये नीचे की साइड से भी अच्छा सा क्रिस्पी बने और फिर से इसे 10 मिनट के लिए हम बेक करेंगे। तो 20 मिनट के बाद यहाँ पर आप देख सकते हो कि हमारे paneer पॉकेट अच्छे से एयर फ्राई हो गए हैं और क्रिस्पी हुए हैं। और जब भी मैं ये अवन यूज़ करती हूँ तब बहुत सारे फ्रेंड्स अवन के बारे में पूछते हैं। तो अवन के बारे में मैंने एक रिव्यू वीडियो भी पोस्ट किया हुआ है, आप चाहे तो देख सकते हो। तो दोस्तों आज की आसान सी healthy रेसिपी आपको कैसी लगी वो कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। और अभी तक आपने Dharmis Kitchen को SUBSCRIBE नहीं किया तो SUBSCRIBE ज़रूर कीजिएगा और वीडियो को LIKE, कमेंट और शेयर ज़रूर कीजिएगा। मैं धर्मी फिर मिलूँगी ऐसी ही आसान सी रेसिपी के साथ।